श्री गनेशा या नमाहा ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा मन के कारक है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जिवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है ये आपके लिए सबसे बहतरीन समय होगा चंद्रमा के पाचवे भाव में होने से आप काफी अच्छा प्रदर्शन कर पाओगे इस समय में आपकी आर्थिक स्तिती मजबूत रहेगी खर्चे कम होंगे और इंकम ज्यादा होगी मन पसंद रहेगा कोई टेंशन नहीं होगा सुबै से ही आप जोश में रहोगे उत्साह में रहोगे इस समय में आपके रुके होए सारे पेंडिंग काम पूरे हो जाएगे आपको पारिवारिक सुख मिलेगा पीता का सपोर्ट भी विशेश कर इस समय में आपको मिल रहा है इस समय में आपके बिजनेस में उन्नती दीखेगी आर्थिक स्तिती और मजबूती के और बढ़ेगी उधार दिये हुए या अटके हुए जो पैसे है वो आपको वापस मिल सकते है दामपत्य जीवन में मधूरता रहेगी घर में खुश्टुमा माहोल रहेगा इस दिन फैमिली के साथ समय व्यतित करना काफी अच्छा रहेगा आप भी खुश होगे और आपके फैमिली वाले भी काफी खुश रहेगे किसी तरह का टेंचन या प्रेशर इस दिन आप पर नहीं रहेगा लव लाइप में अपने पार्टनर को खुश करने के लिए समय अच्छा है पार्टनर के साथ आप समय व्यतित कर सकते है लाइप के बारे में मिलकर कोई अच्छा डिसिजन भी ले सकते है आज खर्चे नहीं होगे लेकिन आए अच्छी रहेगी स्टूडेंट्स के लिए भी समय अच्छा है अपनी पढ़ाई पर पूरा फोकस रखे और अच्छे समय का पूरा लाब उठाए आज आपको स्वास्ते भी परिशान नहीं करेगा पूरानी परिशानियों में भी सुधार दिखेगा इस दिन लाल रंका इस्तेमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और एक अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुणली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा